Hello friends, welcome to Shilpa's kitchen recipes. आज मैं लेकर के आई हूँ छोटे बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट की रेसिपी। बच्चे हो या बड़े, ब्रेकफास्ट सभी के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। और अगर ब्रेकफास्ट हेल्दी के साथ टेस्टी भी हो तो बच्चे इसे बहुत चाव से खाएंगे। और मैंने इस ब्रेकफास्ट को बनाने के लिए वो सारी चीज़ें ऐड किए हैं जो बच्चों के वज़न बढ़ाने से लेकर मानसिक विकास, शारीरिक विकास और रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए बिना देर किए फटाफट बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे एक हमाम दिस्ता लिया है और मैंने यहाँ पे एक बादाम और एक काजू लिया है। सबसे पहले हम इसे क्रस्ट कर लेंगे और पाउडर बना लेंगे। इसका अच्छे से पाउडर बना लेना है, इसमें बड़ा टुकड़ा नहीं रहना चाहिए। आप देख सकते हैं ये दरदरा पाउडर है, लेकिन इसमें बड़ा टुकड़ा नहीं है, बिल्कुल इसी तरह पाउडर बना लेना है। अब मैंने यहाँ पे एक छोटे साइज़ का एप्पल लिया है और मिठास के लिए मैंने यहाँ पे दो खजूर लिया है। एप्पल को मैंने छील के उसके छिलके हटा दिए हैं और इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। और खजूर को भी मैंने एकदम बारीक कट कर लिया है, इससे ये इजीली खाने में घुल जाएगा। अब मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई लिया है और कढ़ाई में आधी छोटी चम्मच के करीब घी डालेंगे और घी जब मेल्ट हो जाएगा तब हम इसमें दो टेबलस्पून के करीब सादा वाला ओट्स ऐड करेंगे और चलाते हुए लो फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। ओट्स को एक से दो मिनट के लिए रोस्ट कर लिया है। अब हम इसमें एक कप पानी ऐड करेंगे और इसी के साथ कटे हुए एप्पल और बारीक कटी हुई खजूर भी ऐड करेंगे। मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को अच्छे से। कढ़ाई को कवर कर देंगे और 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसे हम पकने देंगे। 10 मिनट बाद कढ़ाई का ढक्कन खोलेंगे और आप देख सकते हैं ओट्स और एप्पल अच्छे से पक चुका है। अब हम इसे एक मैशर से अच्छे से मैश कर लेंगे। आज की ये ब्रेकफास्ट रेसिपी नौ महीने से ऊपर बच्चों के लिए है। अब हम इसमें काजू और बादाम का बनाया हुआ पाउडर ऐड करेंगे और थोड़ा सा दूध भी ऐड करेंगे और मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अगर आपका बच्चा एक साल से छोटा है तो आप इसमें फार्मूला मिल्क ऐड करें। मिक्स करने के बाद अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसमें आधी छोटी चम्मच के करीब ऑर्गेनिक गुड़ का पाउडर ऐड करेंगे। और एक साल से छोटे बच्चों के लिए आप इसमें गुड़ ना ऐड करें। मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से।
आप अपने बच्चे को एक बार इस ब्रेकफास्ट को बना के ज़रूर खिलाएं, बच्चे बहुत ही खुशी से और बहुत चाव से खाएंगे और सारा दिन हैप्पी और एक्टिव रहेंगे। छोटे बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट हमारा तैयार है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे और इसे हल्का सा ठंडा होने के बाद ही बच्चे को खिलाएं। और अगर आप अपने बच्चे को कोई भी फूड फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं तो हमेशा थोड़े से क्वांटिटी से ही शुरुआत करें। वीडियो अगर आपके लिए यूज़फुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।